इशारा इशारा में योगी आदित्यनाथ ने कहा था, हिंदू इसलिए साथ नहीं छोड़ता है, हिंदू जब पीटा जा रहा था उसका हिंदू ही साथ छोड़ के भाग खड़े होते हैं, तो आने वाले टाइम में वो हिंदू उस हिंदू का कभी साथ नहीं देगा। ये इशारा था। पदाधिकारी फोन बंद कर लेते हैं। क्या ये इतने बड़े ये गला काट गैंग भारी पड़ गए हैं इस देश के अंदर? जब नबी के ऊपर बोला तो पूरा वो कह रहे हैं कि गला काटना चाहिए, सरतन से जुदा करो। अरे एक बार जुदा तो करो, तुम यहां से सब लोग जुदा हो जाओगे। सत्ता और सरकार डरी नहीं है, एक बार उठाने की जरूरत है। और जो हैदराबाद में हो रहा है ना, शायद काश ऐसा इन्होंने यूपी में किया होता, इनके इनकाउंटर के साथ साथ इनके घर वालों के इनकाउंटर कर दिए जाते। लंबी दाढ़ी वाला सरतन से जुदा नहीं बोलता। और ऐसे ऐसे मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री की इस देश में जरूरत है। और अगर ऐसे जरूरत नहीं होगी, ये देश इस्लाम बनेगा। एक बार इमरजेंसी लग जाए, इंदिरा गांधी चौबीस महीने लगा, एक एक महीने लगा दो। जो इनकी जो गलत फहमी है ना, ये जो गजबा है हिंद और तुर्की है हिंद, मले और सऊदी अरबिया है हिंद, ये सब बन जाएगा। टीवी वालों का ले गए चाबुक एक तरफ से इनके साटा सूते भैंसे वाला। तो ये बता कि पहले बोला कौन था, फारूकी बोला था या टी राजा बोला था? ये जो ओवैसी का भाई बोल रहा है ये बोला था यार, ये जो बरेली वाला बोला था तौकीर रजा? ये क्या टीवी चैनल वालों के दामाद हैं क्या?
भैया सबसे पहले तो O News हिंदी के चैनल पर बहुत बहुत स्वागत।
आपका भी स्वागत है।
सर ये बताइएगा कि जिस तरीके से भाग्यनगर को के जो राजा सिंह हैं, टाइगर राजा सिंह, उनको गिरफ्तार कर लिया गया और कहा गया कि उन्होंने इस तरीके की बयान दिए जो इस देश के लिए खतरनाक है, इस्लाम के खिलाफ जो है उन्होंने उन्होंने बयान दिए था, हालांकि उन्होंने नाम नहीं लिया था कुछ, फिर वो सरतन से जुदा जो लोग नारे लगा रहे हैं, ये कहा जा रहा है उनको क्यों नहीं गिरफ्तार किया जा रहा है?
देखो, जब आतंकवादी मौलाना मदनी देवबंद से बोलता है कि मुसलमानों घर से बाहर निकलो, पत्थर चलाए उन्होंने कानपुर, सहारनपुर, मुरादाबाद, बिजनौर, हर जगह चले, तो सुप्रीम कोर्ट शायद नई जगह भूल गया। उसके बाद में अजमेर से आवाज़ आई, जो कन्हैया कुमार कन्हैया कुमार के हत्यारे, इस देश में जो समस्या है गला काट गैंग, हम देख रहे थे न्यूज़ चैनल में, जब एसएचओ को एक प्रतिलिपि दी जा रही थी, एप्लीकेशन जिसे एफआईआर कहते हैं, दर्ज कराने के लिए, तो वहाँ पे कुछ टोपी लगा के बोल रहे थे कि सरतन से जुदा।
कांग्रेस के नेता राशिद खान वगैरह।
वो कांग्रेस का नेता नहीं, वो देश का गद्दार है। वो कांग्रेस का नेता नहीं है, देश का गद्दार है। पहले देश में पैदा हुई या कांग्रेस में पैदा हुआ, हमें पूछना चाहते हैं आपसे। तो जहां वो पैदा हुआ उसके लिए लड़ रहा है ना, तो बात वहां पे है। जब आतंकवादी इस देश के अंदर घुस के इसी मजहब के, और इस देश के अंदर नहीं पूरी दुनिया में ये जो इस्लाम के नाम पे लोगों की हत्याएं की जा रही, गला काटे जा रहे, बिल्डिंगें उड़ाई जा रही हैं, सुसाइड बम लेके सुसाइडर बन रहे हैं, आतंक मचाए हुए हैं। जो गला काट रहे हैं ना, जो आतंकवादी बम फोड़ रहे थे, कसाब, अजमल भट्ट जैसे लोग जो सीमा पर आके पहले गोली बम फोड़ रहे थे, आज उसी की एक ये मैनिपुलेट किया गया गला काट गैंग। उससे एजेंडा यही था लोगों को डराना धमकाना। इनका भी एजेंडा है लोगों को डराना और धमकाना, घर से बाहर ना निकलने देना, एक धर्म का प्रभाव दिखाना। तो फिर ऐसे लोगों के लिए सीधे एनकाउंटर, इनके लिए एसटीएफ यूपी में तैयार है, हंगामा करो तुम्हारा स्वागत है, तुम्हें बहत्तर हूर मिलेंगी। दूसरी चीज जो हैदराबाद में चल रहा, तेलंगाना में चल रहा है, पुलिस वहां पे नपुंसक बनी हुई है क्योंकि सत्ता में वो लोग बैठे हुए हैं। और जो गला काटने वाले लोग हैं ये इस देश को इस्लाम कंट्री बनाना बना रहे थे। उस इस्लाम कंट्री बनाने के बीच में रुकावट आई तो मौलाना बौखला गए। जो स्ट्रेटेजी चल रही थी ये गला काट रहे हैं।
तो रुकावट कौन है? T Raja Singh.
T Raja Singh नहीं, हिंदू। T Raja Singh तो ये वो है जैसे योगी आदित्यनाथ हैं। और जिस तरीके से सरकार को काम करना चाहिए काम नहीं हो रहा है। और हिदायत ये है, हम भी जानते हैं देश बहुत खतरनाक मोड़ पे खड़ा है, तो हम लोग भी थोड़ा सोच समझ के कि कहीं ऐसा ना हो। देखो जब दिल्ली आ, आपने देखा जब किसान आंदोलन हुआ था, बिना मूछ के सरदार उसमें पैदा हो गए थे। जब लाल किले पे तिरंगा उतारा गया, इस देश के मुसलमान ने सोचा कि अगर गोली चलती है, सरदारों के ऊपर गोली चलती है, तो चांदनी चौक का पूरा सर, मुसलमान तैयार था हिंदुओं को मार काटने के लिए, दुकान लूटने के लिए। ये इनपुट खुफिया एजेंट की जानकारी थी। फोर्स इंटेलिजेंस कहीं फेलुअर नहीं होती है, इंटेलिजेंस का ये काम होता है वहां पे दंगा ना हो। फेलुअर के उसको पूरी इनपुट की जानकारी थी कि लाल किले पर अगर तिरंगा उतारा जाएगा तो चांदनी चांदनी चौक से नई दिल्ली तक दंगे होंगे और हिंदू काटा जाएगा, दुकानें लूटी जाएंगी, जैसा कि मौजपुर जफराबाद में हो चुका था। और जो हैदराबाद में हो रहा है ना, शायद काश ऐसा इन्होंने यूपी में किया होता, इनके इनकाउंटर के साथ साथ इनके घर वालों के इनकाउंटर कर दिए जाते। कोई भी लंबी दाढ़ी वाला गले सरतान से जुदा नहीं बोलता। और ऐसे ऐसे मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री की इस देश में जरूरत है। और अगर ऐसे जरूरत नहीं होगी ये देश इस्लाम बनेगा। और जो सुबह शाम कहते हैं ना ये हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम क्यों हो रहा, अरे शुरुआत तो तुम कर रहे हो, लेकिन समस्या यहाँ पे है, कोई बोलना चाह नहीं रहा अपने धर्म के लिए, कोई किसी से मतलब नहीं है।
जो बोला जा रहा वही मारा जा रहा, जो बोल रहा वही मारा जा रहा। सरकार इतनी नपुंसक हो गई है, नुपुर शर्मा को बाहर किया, टी राजा को बाहर किया, इनके साथ कौन खड़ा होगा? इशारा इशारा में योगी आदित्यनाथ ने कहा था, हिंदू इसलिए साथ नहीं छोड़ता है, हिंदू जब पीटा जा रहा था उसका हिंदू ही साथ छोड़ के भाग खड़े होते हैं, तो आने वाले टाइम में वो हिंदू उस हिंदू का कभी साथ नहीं देगा। ये इशारा था। पदाधिकारी फोन बंद कर लेते हैं। क्या ये इतने बड़े ये गला काट गैंग भारी पड़ गए हैं इस देश के अंदर? लेकिन इस सरकार ने वोट चाहिए, किसी की यहाँ पे बात बर्दाश्त नहीं की जाएगी, चाहे वो कोई भी हो। राष्ट्रवाद के आगे, राष्ट्र धर्म के आगे कोई भी आएगा उसको इसका परिणाम भुगतना पड़ेगा। ये जो गला काट गैंग चल रहा है सीधे आतंकवादी हैं। और शायद सुप्रीम कोर्ट के जज जो मोटी रकम लेके एसी में बैठते हैं वो सो गए हैं, जिस तरीके से उन्होंने नुपुर शर्मा को क्या बोला था, और पूरी दुनिया का मुसलमान एक हो जाता है इस्लाम के नाम पे। पूरी दुनिया का मुसलमान एक सुर में बोल रहा था शंकर जी का ज्ञानवापी में फुहारा है, तो ऐसे हर मुसलमान को आतंकवादी घोषित कर देना चाहिए। फिर जब नबी के ऊपर बोला तो पूरा वो कह रहे हैं कि गला काटना चाहिए, सरतन से जुदा करो। अरे एक बार जुदा तो करो, तुम यहां से सब लोग जुदा हो जाओगे। अब ये इनकी गलत फहमी है, ये जो डराने की बार बार कोशिश कर रहे हैं, सरतन से जुदा, सरतन से जुदा।
है कि पार्टी से बढ़कर मेरे लिए राष्ट्र और धर्म है, श्री राम है और उनके लिए हम काम करते रहेंगे। आप लोग भी इसी चीज़ में बिलीव करते हैं?
देखो, बिलीव राष्ट्र धर्म हमारा है, हिंदुत्व उसकी संस्कृति है, ठीक है। हम हिंदू धर्म में पैदा हुए, लेकिन उससे बढ़ के हमारा राष्ट्र है। और राष्ट्र नहीं रहेगा, हमारा संस्कृति नहीं रहेगी, धर्म नहीं रहेगा, तो इस देश में क्या खाको लंबी टोपी वाले रहेंगे क्या? इस देश की कानून व्यवस्था कांग्रेस ने तहस नहस कर दी। ये जो आने वाले टाइम में पीढ़ियों को भुगतना पड़ेगा। और ये मौलाना इतनी चालाकी से मस्जिद से इन्हें भेजते हैं कि महंगाई चिल्लाओ, बेरोजगारी चिल्लाओ, और कभी भी ये इस्लाम के नाम पे जो गला काट आतंकवादी है, इन्हें गला काट आदमी नहीं है, गला काट आतंकवादी हैं। और सुप्रीम कोर्ट सो रहा है। हम बार बार सुप्रीम कोर्ट का इसलिए नाम लेते हैं, पूरी संस्थाएं चुपचाप बैठी हुई हैं। और जब फारूकी बोला सुप्रीम कोर्ट सोया, जब नुपुर शर्मा को उसने प्रेसा बोलने के लिए मजबूर किया तो सुप्रीम कोर्ट सोया था। क्या हिंदू ने ठेका लिया यहाँ पे टैक्स का, इन्हें खिलाने पिलाने का? और जब चाहेंगे चिल्लाएंगे हम 40 करोड़ हो गए, 70 करोड़ हो गए।
वो कह रहे हैं टाइगर राजा सिंह का जो महल है और जो एरिया है गोसा महल वाला, उसमें मैं घुस जाऊंगा, उसको अंगार में बदल दूंगा, इस तरीके की बातें कह रहे हैं।
अंगार में तो इन्होंने बदल दी ना, तलवार से सलवार बदल गए, इन्होंने तो अंगार में बदली है। इन्होंने जहां गए वहां चोरी करके और कुछ करके आए।
मतलब हवाबाजी है, खाली हवाबाजी है।
पॉकेट मार हवाबाजी ये यही तो करते हैं। चार मीनार किसने बना दी, इनके इनके शकल से लगता है ना।
एक एक लास्ट मैसेज मैं चाहूँगा कि टाइगर राजा सिंह ने जो कहा कि ये जेल में डालने से कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला, मैं फिर से वापस आऊँगा और अखंड हिंदू राष्ट्र का संकल्प जारी रहेगा, क्या कहेंगे?
देखो, ये अखंड हिंदू राष्ट्र है, ये गलत फहमी है। जो कुछ हैं, जो कुछ हैं इस थाली में खा के इसी थाली में छेद करते हैं, यही नहीं पता है मेरी बहन है या मेरी माँ है या मेरी अब्बू है। तो उसको मानो
उधर
राम ने जब राक्षस को मारा था, रावण को, उसके कर्म कौन से थे? राक्षसों वाले था, वो ब्राह्मण था ना।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो इनके काम कौन से हैं? राक्षसों वाले हैं। और जो ये काम कर रहे हैं, ये समझ रहे हैं कि सत्ता और सरकार डरी नहीं है, एक बार उठाने की जरूरत है। एक बार इमरजेंसी लग जाए, इंदिरा गांधी चौबीस महीने लगा, एक एक महीने लगा दो। जो इनकी जो गलत फहमी है ना, ये जो गजबा है हिंद और तुर्की है हिंद, मले और सऊदी अरबिया है हिंद, ये सब बन जाएगा ना। अब ये दुनिया का हमें गिना रहा, हम हम दो दो सौ करोड़ हैं।
छप्पन छप्पन इस्लामिक राष्ट्र।
अरे झाग में छप्पन देश, इनके एक ही देश काफी, छप्पन देश, छप्पन देश जहाँ सारे पिटके आ रहे हैं, छप्पन देश, आधे तो भीख मांग रहे है। तो इजराइल अस्सी लाख का तो है ना। रोड क्या घेरेंगे, गेट के बाहर नहीं निकलेंगे, ये यहीं खाएंगे, यहीं गंदगी करेंगे, यहीं की हवा खाएंगे, यहीं से बोलेंगे तकरीर है देश हमारे बाप का। अरे तुम्हारे बाप का पता नहीं है तो तुम्हारे बाप का हो कैसे गया है देश?
अच्छा, टी राजा जैसे लोगों की गिरफ्तारी से कोई असर पड़ेगा या जो सनातन धर्म के लिए वो काम कर रहे थे, हिंदुओं को एकजुट कर रहे थे, वो मिशन आगे जारी रहेगा?
कौन सा मिशन भैया? हिंदू राष्ट्र बनने वाला है, नहीं तो पी एफ आई दो हज़ार सैंतालीस तक इनकी प्लानिंग चल रही थी ना, जो भाईजान कर रहे थे, गला काट रहे थे। और दुर्भाग्य की बात यह है, जब तक ये सुप्रीम कोर्ट को डरोगे ना, कोर्ट हम कंटेम्प्ट लगाएगा, तब तक ये बन जाएगा इस्लामी कंट्री, समझ रहे हैं ना। ये जो जज बैठे हैं, गला काट से ज्यादा खतरनाक जज काम कर रहे हैं इस देश को इस्लाम बनाने में। आपको बता रहे हैं, सबसे ज्यादा अगर इस देश को इस्लाम में बढ़ावा दे रही है जुडिशरी, अगर आप कुछ भी एक्शन लेंगे तो उनके पक्ष की बात होगी। और जो टीवी चैनल वाले हैं जो मेकअप करके आते हैं, आज की ताज़ा खबर, आज टी राजा ने बोला है, तो ये चैनल ये नहीं दिखाता है, एस एच ओ को एप्लीकेशन देते हैं वहाँ पे संजो, इनकी यही बौखलाहट, यही ये सोच रहे थे। इनका जो चल रहा था ना गंगा यमुना तहजीब की, इन्होंने इस्लाम बना दिया था पूरा।
टीवी वाले तो लगातार कह रहे हैं ना, जहरीला जो है ये बंद बयान देने वाला जो है गिरफ्तार हुआ, जहरीला नेता जो है गिरफ्तार हुआ, हिंदूवादी जहरीला नेता गिरफ्तार हुआ, इस तरीके से
टीवी वालों का ले गए चाबुक एक तरफ से इनके साटा सूते भैंसे वाला। तो ये बता कि पहले बोला कौन था, फारूकी बोला था या टी राजा बोला था? ये जो ओवैसी का भाई बोल रहा है ये बोला था यार, ये जो बरेली वाला बोला था तौकीर रजा? ये क्या टीवी चैनल वालों के दामाद हैं क्या?
मतलब बदजुबान जो है वो जेल के अंदर।
हम आपको एक बता, बात बता रहे हैं, जब भी कुछ होगा सबसे पहले दो ही टारगेट होंगे, एक तो मीडिया वाले, एक तो जुडिशरी। सबसे बड़े लड़ाई के कारण यही दो हैं, दो यही हैं। सबसे पहले वो अरबों रुपए लेता है पाकिस्तान, उसके ऊपर फैसला करेगा जुडिशरी।
जो लंबी दाढ़ी वाले बैठे हैं ना, एक जमशेद पादरी वाला भी था। देखो भाई, ये इसलिए बारह पैदा किए गए हैं, दो जेल में जाएंगे, दो तुम्हें तुम्हारी बहन को लव जिहाद में फंसाएंगे, दो तुम्हारे घर पे कब्जा करेंगे, दो रेकी करेंगे। ये बारह एजेंडा इनका यही है। और जो पाँच मिनट के जान में जो बहत्तर मिनट लगते हैं, वो एकदम भीड़ निकलती है कानपुर जैसी मस्जिद से। सारा समझो, किसी मस्जिद में हथियार पाए गए, बिजनौर में हथियार पाए गए फोर्टी ए के सेवन।
बिल्कुल।
और ये जो है डराने की कोशिश करते बार बार, ये कर देंगे वो कर देंगे, इस कौम से कोई डरपोक है ही नहीं। अगर सीना मैदान में निकलो हो जाए फैसला, फिर कोई निकलता ही नहीं है, पीछे जाएंगे।
अच्छा,
और ऐसे और उनसे गद्दार है इस देश का हिंदू। हिंदू जानते हो ना, हिंदू जम्मू कश्मीर खूब खिलाया पिलाया, उन्हें आके मार दिया। और जब ये गंगा जमुना तहजीब के छोटे पैजामा बड़े पैजामा बात करते हैं ना, तो हंसी आती है। हंसी इन पे इसलिए आती है, सात लाख वहां काट दिए, जम्मू कश्मीर में काट दिए, दिल्ली दंगे में काट दिए, मुजफ्फरनगर में काट दिए, अयोध्या में काटे गए, बंगाल में दिल्ली काटे जा रहे हैं, केरल में काट दिए, गुजरात में जिंदा जला दिए। तो फिर जो, जो गंगा जमुना की तहजीब करते हैं, ये ऐसे नपुंसक हिंदू तैयारी ज़्यादा ना करें। जो पीढ़ी आ रही है ना, उसके लिए आप इंश्योरेंस कराते हैं, इंश्योरेंस मत कराएं, क्योंकि आपको एडवाइजरी जारी नहीं होगी। इनके पास बकरा काट सब चाकू हैं और ये पूरी तैयारी से हैं। इनकी मस्जिद में डेली मीटिंग चलती है। आपको आश्चर्य होगा, दिल्ली जब यूपी में इलेक्शन हुए थे, कतर, सऊदी अरबिया, दुबई, तुर्की, आप थोड़ा ब्यौरा निकालो कितनी टिकटें कटी थी यहाँ थी वोट डालने के लिए, योगी हटाने के लिए। लेकिन इनके जब पछुआड़े पर लठ फटता तो इनकी पीठी चार फीट खाल फट जाती है। चलाए तो थे पत्थर, सीए का आंदोलन किया था, राकेश टिकैत भी गए थे, दो ही दिन में फैसला हो गया ना।
पोस्टर लगवा दिया लखनऊ में आपने।
पोस्टर नहीं, इनके तो इनकाउंटर एटीएस सेंटर इसीलिए बनाए गए हैं।
अच्छा, देवबंद में भी बना दिया गया।
देवबंद, अलीगढ़, मेरठ, बुलंदशहर, महोबा, आजमगढ़, ATS Bareilly, ATS centre. Mulayam Singh ने चाल क्या चली थी, इन मुस्लिम लोगों ने दबाव डाला कि आप पीएससी एक तरफा कार्रवाई करती, पीएससी की पचास कंपनियां इस मुलायम सिंह यादव ने बंद कर दी यूपी पुलिस की।
अच्छा।
आप आरटीआई डालिए ना, पचास पीएससी की कंपनियां बंद कर दी गई, उसके बदले में बीस एटीएस सेंटर खोले गए। इस देश के साथ खिलवाड़ देखो कैसे दोगले कर रहे थे जो इस देश के गद्दार, देशद्रोही इन्हें कहना चाहिए।